अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर जवाद है। मैं बतौर कंसल्टेंट चाइल्ड स्पेशलिस्ट अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा हूँ। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट मिथ पर बात करेंगे। ये मिथ बर्रे सगीर पाको हिंद में बहुत कॉमन है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि शायद मछली खाने के कुछ देर बाद दूध पीने से या मछली खाने के साथ दूध पीने से विटिलाइगो या बरस का मसला हो जाता है। कई माएँ ये सवाल करती हैं, क्या हम अपने बच्चों को मछली दे सकते हैं? याद रखें, विटिलाइगो एक जिल्द का मसला है जिसमें जिल्द में मौजूद मेलानोसाइट्स या तो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं या प्रॉपरली फंक्शन नहीं करते, जिसकी वजह से एक पिगमेंट मेलानिन नहीं बनता और जिल्द अपनी रंगत खो देती है। साइंटिफिक रिसर्च में इसकी कई वजूहात बयान की गई हैं, लेकिन कोई रिसर्च इसका ताल्लुक दूध या मछली के साथ नहीं जोड़ सकी। मछली बनाने की बहुत सी रेसिपीज़ में दही इस्तेमाल होता है और कुछ में दूध भी इस्तेमाल होता है। पाकिस्तान में भी लोग ज़्यादातर फ्राइड मछली रायते के साथ खाते हैं जो कि दही से बनता है। दुनिया में बहुत से ऐसे इलाके हैं जिनकी मेन ग़िज़ा मछली है। मिसाल के तौर पर बांग्लादेश, वियतनाम, जापान। इसके अलावा पाकिस्तान में भी बहुत से ऐसे इलाके हैं जैसा कि ग्वादर, सिंध के साहिली इलाके, दरियाए सिंध के इर्द गिर्द बसने वाले मछेरे, जो कि मेन मछली पर ही इन्हिसार करते हैं। अगर मछली और दूध की वजह से बरस होता तो इन इलाकों में बहुत ज़्यादा पाया जाता, लेकिन ऐसा देखने में नहीं आया। मछली प्रोटीन का एक बहुत अच्छा सोर्स है जो कि बच्चों की सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हैं जो कि बच्चों की ज़हनी नशोनुमा के लिए, उनकी ग्रोथ के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स बच्चों की क़ुव्वत मुदाफ़ियत में भी इजाफ़ा करते हैं और दिल की सेहत के लिए भी अच्छे हैं। इसके अलावा इसमें विटामिन डी भी पाया जाता है। पाकिस्तान में प्रोटीन के दूसरे सोर्सेज के मुकाबले में, जैसा कि मटन और बीफ के मुकाबले में, मछली की कीमत कदरे कम है। इसलिए मछली को अपने बच्चों की खुराक का हिस्सा ज़रूर बनाएं और इस मिथ में कोई हकीकत नहीं है कि मछली खाने के साथ दूध पीने से या मछली खाने के कुछ देर बाद दूध पीने से विटिलाइगो या बरस हो जाता है। शुक्रिया।